उत्तर प्रदेश के जनपद बिजनौर के थाना धामपुर परिसर में एक चौंकाने वाली घटना सामने आई है, जहां नशेड़ी युवक ने थाना परिसर में खड़ी होमगार्ड की बाइक पर जलती माचिस की तिल्ली फेंक दी, जिससे बाइक पूरी तरह से जलकर राख हो गई। यह घटना उस समय हुई जब युवक की मां अपने बेटे के खिलाफ थाने में शिकायत दर्ज कराने आई थी। तभी उसका नशेड़ी बेटा भी अपनी मां के पीछे पीछे थाना धामपुर परिसर में पहुंच गया। जब उसकी मां ने अपने नशेड़ी बेटे के खिलाफ थाने में शिकायत दी थी, जिसमें उसने आरोप लगाया कि उसका बेटा उसके और उसकी बेटी के साथ मारपीट करता है। इसी बीच नशे में धुत एक युवक ने माचिस जलाकर होमगार्ड की थाना धामपुर के अंदर खड़ी बाइक पर फेंक दी, जिससे देखते ही देखते बाइक में आग लग गई और बाइक पूरी तरह से जलकर राख हो गई। थाना धामपुर पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए आरोपी युवक को गिरफ्तार कर लिया है। अब पुलिस का कहना है कि आरोपी युवक के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और मामले की जांच भी की जा रही है। अब सोचने वाली बात यह है कि थाना परिसर जैसी सुरक्षित जगह पर ऐसी घटना का होना कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन की लापरवाही को दर्शाता है और यह एक गंभीर मामला है जिसकी वजह से थाना धामपुर पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। इस संबंध में पुलिस क्षेत्र अधिकारी धामपुर सीओ सरवन सिंह का Bijnor Express के साथ संवाददाता इसरार अहमद की रिपोर्ट।
कल दिनांक छः दस दो हज़ार चौबीस को रात लगभग दस बजे थाना धामपुर पर कस्बा धामपुर निवासी एक महिला ने थाने पर तहरीरी सूचना दी कि उसका पुत्र नशे की हालत में उसके तथा उसकी पुत्रियों के साथ मारपीट करता है। अपनी मां के पीछे पीछे वह व्यक्ति भी आ गया जिसने नशे की हालत में माचिस की तीली एक बाइक पर फेंक दी, जिससे बाइक में आग लग गई। दोनों प्रकरणों में तहरीर प्राप्त कर अभियोग दर्ज किया जा चुका है। उक्त प्रकरणों में अभियुक्त को हिरासत में लेकर आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है।
क्या आप भी इलेक्ट्रिक स्कूटर लेने का सोच रहे हैं? तो राज ऑटोमोबाइल्स नजीबाबाद आपके लिए लाए हैं एकदम धमाकेदार ऑफर, केवल उनतालीस हजार पाँच सौ में एक साल की वारंटी के साथ, जो एक चार्जिंग में 60 किलोमीटर चलती है। बुकिंग ऑफर 25 जुलाई से 25 अगस्त तक रहेगा। डिलीवरी 4 सितंबर से शुरू हो जाएगी, जो कि दिवाली तक रहेगी। ये ऑफर केवल 100 स्कूटर की बुकिंग पर होगा। अगर आपको भी कम दाम में मजबूत स्कूटर चाहिए तो आज ही बुकिंग करें। कॉल करें seven zero seven eight eight two triple zero seven.
खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें।